स्टूडेंट, और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे, देखो ये थोड़ा सा मोबाइल से जो है रिकॉर्ड करनी पड़ रही है, क्योंकि एग्ज़ाम जो है आपका जो है खाद्य सुरक्षा अधिकारी का जो है ट्वेंटी सेवन जून को है, और थोड़ा सा परिस्थिति नहीं बन पा रही है लाइव देने की, इसलिए मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि आपको एटलीस्ट क्वेश्चंस मिलें, आपकी जो तैयारी है उसको आप सुनिश्चित कर सकें इसके लिए, ठीक है। तो हमारी जो है प्रश्नोत्तरी है खाद्य सुरक्षा अधिकारी प्रश्नोत्तरी नंबर फोर्टी फोर, इसको मैं मोबाइल से ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिसमें हम आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे गरीबी एवं बेरोजगारी। देखो आज इसको पढ़ेंगे, फिर उसके बाद इसको पढ़ेंगे, कुछ क्वेश्चंस इसके ले लेंगे, मतलब टोटल मिलाकर अराउंड जो है सिक्सटी क्वेश्चंस हैं, जिसमें से थर्टी क्वेश्चंस मैं इस वीडियो में और थर्टी क्वेश्चंस जो है अगली वीडियो में करवा दूंगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, सापेक्ष निर्धनता का क्या अभिप्राय है। देखो सापेक्ष निर्धनता की यदि बात करें तो इसका अभिप्राय है व्यक्तियों में आय की असमानता, है ना, ध्यान रखना है। इसका अभिप्राय क्या है, व्यक्तियों में आय की असमानता। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, भारत में निर्धनता मापन के लिए कितने आधार निर्धारित किए गए हैं? कि अपने को क्या करना है, निर्धनता का जो है मापन करना है, इसके लिए कितने आधार हैं? तो इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा, दो आधार हैं। एक तो क्या है, आप लिख लेना, न्यूनतम कैलोरी उपभोग, है ना, मिनिमम कैलोरी कंजप्शन है, और एक दूसरा आधार क्या है, प्रति व्यक्ति प्रति माह उपभोग व्यय, है ना, यानी कि एक इंसान एक महीने में कितना कंजप्शन कर रहा है, कितना पैसा जो है वो खर्च कर रहा है, उसके आधार पर। क्लियर है? तो ये दो आधार हैं। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, निर्धनता रेखा को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? निर्धनता रेखा को देखो व्यय के रूप में, याद रखना है, निर्धनता रेखा का जो है हम कह सकते हैं जो पॉवर्टी जो लाइन होती है उसको किस रूप में परिभाषित करेंगे, प्रति व्यक्ति घरेलू व्यय के रूप में, एक महीने में आप कितना व्यय कर रहे हो उसके रूप में, है ना, ये ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, पॉवर्टी लाइन का निर्धारण किसके आधार पर, ये अच्छा क्वेश्चन है कि भाई किसके आधार पर किया जाता है, तो प्रति व्यक्ति उपभोग स्तर के आधार पर। देखो आय नहीं, ऋण नहीं, मजदूरी नहीं, नहीं, किसके आधार पर, उपभोग स्तर के आधार पर, है ना, कि भाई वो कितना खर्च कर रहा है, कितना कंजप्शन कर रहा है, उसके आधार पर।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है? दिसंबर 2005 में योजना आयोग द्वारा प्रोफेसर सुरेश डी तेंदुलकर की अध्यक्षता में गठित समिति ने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में भी आया था कि भाई तेंदुलकर जो है किससे संबंधित है, ये जो कमेटी है याद रखना है किससे संबंधित है, गरीबी से संबंधित है, बेरोजगारी भी नहीं, गरीबी। और 2005 में जो है ये कमेटी जो है गठित हुई थी और 2009 में, नवंबर 2009 में, याद रखना है इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा, फर्स्ट जाएगा, नवंबर 2009 में जो है ये रिपोर्ट इन्होंने प्रस्तुत की थी। तेंदुलकर, तेंदुलकर के अनुमानों के अनुसार 2011-12 में राजस्थान में गरीबी से नीचे जनसंख्या का प्रतिशत था। अच्छा क्वेश्चन है, बता भाई, तेंदुलकर के अनुसार जो है गरीबी से नीचे, या हम कह सकते हैं गरीबी से नीचे जनसंख्या, जनसंख्या का प्रतिशत, तो क्या आंसर जाएगा? आंसर जाएगा भाई बताएँ चौदह पॉइंट सात, है ना, याद रखना है चौदह पॉइंट सात था, ये आपको ध्यान रखना है। राजस्थान की बात हो रही है, देखो यहाँ पर जो है किसकी बात हो रही है, राजस्थान की। क्लियर है, चलिए अब देखो यहाँ पर और थोड़ा सा और आपको समझना है कि यदि आपसे पूछा जाए कि तेंदुलकर कमेटी के अनुसार 2011-12 में राजस्थान, राजस्थान में निर्धनता अनुपात यदि आपसे पूछा जाए तो क्या पूछा जा सकता है, राजस्थान में निर्धनता अनुपात, निर्धनता अनुपात किसके आधार पर पूछा जाएगा आपको, आधार क्या देंगे वो, तेंदुलकर। उस स्थिति में भी क्या रहेगा भाई, थोड़ा सा क्वेश्चन को लैंग्वेज घुमा के आपसे पूछा जा सकता है 14.7। और इसी में यदि आपसे पूछा जाए तेंदुलकर के अनुसार, जो सुरेश डी तेंदुलकर हैं उसके अनुसार 2011-12 में ग्रामीण निर्धनता का प्रतिशत तब क्या जाएगा, तब जाएगा 16.5 या 16.1, ये जा सकता है ग्रामीण निर्धनता का अनुपात। ये तो क्या है ओवरऑल राजस्थान की। अब राजस्थान में भी क्या ग्रामीण निर्धनता और शहरी निर्धनता है ना, तो ग्रामीण का क्या हो गया 16.5 और शहरी का 10.7 और 14.7 किसका हो गया, राजस्थान में निर्धनता अनुपात हो गया। क्लियर है यहाँ तक? तो ये आपको ध्यान रखना है।
अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। सी रंगराजन विशेषज्ञ दल की रिपोर्ट 2014 के अनुसार, देखो एक क्वेश्चन तो यहीं से बन जाता है कि रंगराजन जो कमेटी है ये बनी थी 2012 में और इसने रिपोर्ट प्रस्तुत की थी 2014 में। तो इसके अनुसार 2011-12 में राजस्थान की कुल जनसंख्या में कितने प्रतिशत व्यक्ति निर्धन आंके गए? मतलब जब रंगराजन जी ने जो है रिपोर्ट प्रस्तुत की तो इसने बताया, इसने बाकायदा जो है आंकड़ा दिया है ना कि भाई इतने व्यक्ति जो हैं, अब राजस्थान की कुल जनसंख्या की बात हो रही है, यानी कि यहाँ से ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निर्धन जनसंख्या, कुल जनसंख्या में लगभग कितने व्यक्ति निर्धन आंके गए, यानी कि निर्धन जनसंख्या, राजस्थान की निर्धन जनसंख्या किसके अनुसार? सी रंगराजन जो है के अनुसार। तो याद रखना है ये जो जनसंख्या थी आपने जो है पढ़ी होगी एट पॉइंट सॉरी एट सौ इक्यावन लाख, और जब लाख को आप यहाँ पर करोड़ में कन्वर्ट करोगे तो आप सौ का भाग दे दो तो ये आ जाएगा आपका जो है एट पॉइंट इक्यावन करोड़। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। राजस्थान में सी रंगराजन समिति के अनुसार निर्धन जनसंख्या कितनी? एक सौ इक्यावन पॉइंट पाँच लाख वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह में। और ग्रामीण निर्धन जनसंख्या वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह में सी रंगराजन समिति के अनुसार एक सौ बारह लाख, एक सौ बारह लाख ये रहा। ये जो है किसकी? ग्रामीण की। शहरी की बात करें तो शहरी की है थर्टी नाइन पॉइंट फाइव लाख, है ना। ये याद रखें, ये डायरेक्ट पूछा जाता है। तीन चीज़ पूछी जाएंगी आपसे, तीन चीज़ आपसे पूछी जाएंगी। एक तो हो गया निर्धन जनसंख्या कितनी, किसके अनुसार? सी रंगराजन समिति के अनुसार एक सौ इक्यावन पॉइंट पाँच। ग्रामीण निर्धन जनसंख्या एक सौ बारह लाख, शहरी निर्धन जनसंख्या थर्टी नाइन पॉइंट फाइव लाख। लिख लेना इसको, जो मैं बोल रहा हूँ उसको लिख लेना, क्योंकि मैं लिख नहीं पा रहा हूँ। बहुत वी आई पी क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार ज़बरदस्त क्वेश्चन है। क्या कह रहा है? राष्ट्रीय सैंपल सर्वेक्षण संगठन एन एस एस ओ के वर्ष 2011-12 के अड़सठवें दौरे में, दौरे के अनुसार राजस्थान में सामान्य स्थिति समायोजित के अनुसार बेरोजगारी दरों के संबंध में कौन सा कथन सही है? जो राष्ट्रीय सैंपल सर्वेक्षण है बाकायदा इसने जो है अपनी, हम कह सकते हैं कि सामान्य स्थिति को इसको बताया था, बेरोजगारी दरों को बताया था कि भाई क्या बताया था वो देख लेते हैं। देखो पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, ग्रामीण क्षेत्रों में कुल श्रम शक्ति के 0.9 प्रतिशत पुरुष बेरोजगार हैं। यानी कि जितना भी श्रम शक्ति है ग्रामीण क्षेत्रों में 0.9 प्रतिशत पुरुष बेरोजगार हैं। शहरी क्षेत्रों में कुल श्रम शक्ति के 3.2 प्रतिशत पुरुष बेरोजगार हैं। संपूर्ण राज्य में कुल श्रम शक्ति के 3.1 प्रतिशत व्यक्ति क्या हैं, बेरोजगार हैं। शहरी क्षेत्रों की अपेक्षा ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी की दरें ऊंची हैं। तो इसमें क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है सत्य कथन। और सत्य कथन की यदि बात करें, थोड़ा सा इसकी विध कम कर लेते हैं। चलिए, यदि सत्य कथन की बात करें तो आंसर क्या जाएगा, दो जाएगा। मतलब ये है कि पहला सही है और दूसरा सही है, ये दोनों कथन सत्य हैं, ये सही नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि ये आप जब पढ़ोगे ना, मतलब ये है कि आप जब ये पूरा बेरोजगारी और ये वाला जब चैप्टर आप पढ़ोगे ना, तब आपको ये क्लियर होगा, ये आपको ध्यान रखना है, तब आपको क्लियर होगा, है ना। और जैसे आपसे पूछा जाए, देखो यहाँ से भी क्वेश्चन कितना शानदार बनता है। जैसे पहले क्वेश्चन से ऑप्शन से क्या बनेगा कि आपको बताना है राजस्थान में, राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्र में पुरुष बेरोजगारी दर तो 0.9 प्रतिशत। राजस्थान में कैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्र में पुरुष बेरोजगारी दर 0.9, राजस्थान में शहरी क्षेत्र में पुरुष बेरोजगारी दर 3.9, ये आपको ध्यान रखना है। और राजस्थान में, और ये टेबल पूछा जाए राजस्थान में बेरोजगारी दर, पुरुष बेरोजगारी दर, पुरुष या महिला, दो चीज देगा या ओवरऑल पूछेगा। देखो कैसे तीन प्रकार से पूछेगा एग्जामिनर। राजस्थान में बेरोजगारी दर जो कितनी है 1.2, राजस्थान में ग्रामीण बेरोजगारी दर 0.7, राजस्थान में शहरी बेरोजगारी दर 3.1, राजस्थान में पुरुष बेरोजगारी दर 1.4, राजस्थान में महिला बेरोजगारी दर 0.7, राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्र में पुरुष बेरोजगारी दर 0.9, ये जो दे के रखा है। राजस्थान में शहरी क्षेत्र में पुरुष बेरोजगारी दर 3.2 परसेंट। ऐसे क्वेश्चन बनता है, तो इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे, लड़क वाला फॉर्मूला किससे संबंधित है, तो आपको याद रखना है गरीबी रेखा से।
अब देखो, रंगराजन समिति की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है भाई? रंगराजन समिति, जो मैं बता चुका हूँ 2012 में बनी थी और इसका जो आंकड़ा है वो 2014 में आया था। तो इसके अनुसार क्या है, देश के ग्रामीण व शहरी क्षेत्रों में गरीबी की रेखा प्रति व्यक्ति प्रति माह व्यय सीमा क्या निर्धारित की गई है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक तो पूछा जाता है ये रंगराजन समिति वाला, ये पूछा जाता है, एक और आएगा वो मैं वर्तमान स्थिति का आएगा, है ना, एक ये आएगा वर्तमान स्थिति वाला, उस पर भी हम बात करेंगे। अब देखो इसका जो आंसर है वो क्या जाएगा, थर्ड इसका आंसर जाएगा ग्रामीण क्षेत्र में नौ सौ बहत्तर और शहरी क्षेत्र में चौदह सौ सात रुपये रंगराजन समिति के अनुसार हैं। याद रखना है आपको नौ सौ बहत्तर और चौदह सौ सात रुपये, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले लेना आप लेना चाहें तो। जिसने भी टेस्ट सीरीज नहीं लिए हैं हमारी, अब मेजर टेस्ट स्टार्ट होंगे और मेजर टेस्ट स्टार्ट होंगे तो जिसने भी हमारा कोर्स नहीं लिया है, कोर्स पे हालांकि ऑफर चल रहा है, अब तो कोर्स हज़ार रुपये का है और टेस्ट सीरीज पाँच सौ की है, ज़रूर लेना। अगला क्वेश्चन देखिए, तेंदुलकर समिति के आधार पर वर्ष 2011-12 में राजस्थान में ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में निर्धनता अनुपात क्रमशः। देखो यहाँ पर बात हो रही है तेंदुलकर के अनुसार, किसके अनुसार जो है बात हो रही है डियर स्टूडेंट, तेंदुलकर के अनुसार बात हो रही है। क्या पूछा गया है, ग्रामीण क्षेत्रों में और शहरी क्षेत्रों में। मैं थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था कि ग्रामीण क्षेत्रों में सोलह पॉइंट वन और शहरी क्षेत्रों में दस पॉइंट सात। तेंदुलकर के अनुसार जो है क्वेश्चन अभी आया था, राजस्थान में निर्धनता अनुपात कितना बताया था मैंने, चौदह पॉइंट सात प्रतिशत। ये आपको याद रखना है, चौदह पॉइंट सात प्रतिशत क्या है, प्रोफेसर सुरेश डी तेंदुलकर समिति के अनुसार राजस्थान में निर्धनता अनुपात चौदह पॉइंट सात, राजस्थान में ग्रामीण निर्धनता अनुपात सोलह पॉइंट एक, शहरी निर्धनता अनुपात दस पॉइंट सात। क्लियर है यहाँ तक, ये पूरा याद होना चाहिए। अगले क्वेश्चन पर, रंगराजन समिति की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2011-12 में राजस्थान में कुल निर्धनता अनुपात, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि भाई किसकी रिपोर्ट है, रंगराजन समिति की है। क्या पूछ रहा है, राजस्थान में कुल निर्धनता अनुपात पूछ रहा है, किसके अनुसार पूछ रहा है, 2011-12 के अनुसार पूछ रहा है। तो याद रखना है वो कितना जाएगा, इक्कीस पॉइंट सात जाएगा राजस्थान में कुल निर्धनता अनुपात। अब यदि यही पूछ लेता यही पूछ लेगा इक्कीस पॉइंट चार क्या है? ग्रामीण निर्धनता अनुपात। ग्रामीण निर्धनता अनुपात क्या है? इक्कीस पॉइंट चार रंगराजन समिति की रिपोर्ट के अनुसार। इक्कीस पॉइंट सात क्या है? राजस्थान में कुल निर्धनता अनुपात। देखो कंफ्यूजन नहीं होना है, क्लियर रहना, पॉइंटों में भी क्लियर रहना है, एग्जाम में कैसे भी पूछ सकता है। बाईस पॉइंट पाँच क्या है? शहरी क्षेत्र में, शहरी क्षेत्र में निर्धनता अनुपात क्या है? बाईस पॉइंट पाँच। कहाँ पर? राजस्थान में। रंगराजन समिति की रिपोर्ट 2011-12 के अनुसार। तीनों क्लियर है। रंगराजन समिति की रिपोर्ट 2011-12 ही आपको पढ़नी है। राजस्थान में कुल निर्धनता अनुपात इक्कीस पॉइंट सात, ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनता अनुपात इक्कीस पॉइंट चार, शहरी क्षेत्रों में निर्धनता अनुपात बाईस पॉइंट पाँच। क्लियर है, तीन डिजिट आपको याद रखनी है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। गरीबी रेखा का अनुपात लगाने हेतु योजना आयोग द्वारा जून 2012 में किस समूह का गठन किया था? अभी मैं थोड़ी देर पहले बार बार बता रहा था कि भाई 2011 में रंगराजन समिति बनी थी। देखो, रंगराजन समिति ने बनी कब? 2012 में। रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? जून। रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी? जून 2014 में। क्लियर है भाई यहाँ तक? चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। रंगराजन समिति ने निर्धनता के मापन हेतु आधार माना है। अब देखो, रंगराजन समिति ने निर्धनता के आधार हेतु क्या माना था? मॉडिफाइड मिक्स्ड रिकॉल पीरियड। क्या? देखो, modified modified mixed mixed recall period, ये आपको ध्यान रखना है, एम एम आर पी। जबकि जो तेंदुलकर है, सुरेश डी तेंदुलकर ने एम आर पी को माना है, यानी कि मिक्स्ड मिक्स्ड रिकॉल पीरियड है ना, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। वर्तमान में वर्ष 2011-12 के लिए कितने रुपए प्रति व्यक्ति प्रति माह से कम व्यय करने वाले व्यक्ति निर्धनता रेखा से नीचे माने जाते हैं? वर्तमान की स्थिति में यदि बात करें, हमने एक तो पढ़ी थी अभी थोड़ी देर पहले रंगराजन रिपोर्ट। रंगराजन समिति में ग्रामीण क्षेत्र में आ नौ सौ बहत्तर तो वो था ग्रामीण क्षेत्र में, और शहरी क्षेत्र में था चौदह सौ सात रुपये। लेकिन यहाँ पर बात हो रही है वर्तमान स्थिति की, और है ना, ये आपको ध्यान रखना है कब की बात हो रही है भाई डियर स्टूडेंट, वर्तमान स्थिति की बात हो रही है। क्लियर है? तो निर्धनता जो है बता भाई क्या आंसर जाएगा, सोच लिया होगा आपने।
तो इसका जो आंसर है वो जाएगा आठ सौ सोलह रुपये ग्रामीण क्षेत्रों में, शहरी क्षेत्रों में एक हज़ार रुपये। ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की कुल जनसंख्या छः पॉइंट छियासी करोड़ है, जिनमें से कितने प्रतिशत लोग आर्थिक गतिविधि में लगे हुए हैं? देखो, ये दो प्रकार से विभाजन है, दो प्रकार से है कि आर्थिक गतिविधि में लगे हुए हैं, इसका मतलब ये है कि वो कार्यशील हैं। और जब आपने बेरोजगारी पढ़ा होगा चैप्टर, तो बेरोजगारी में आपने देखा होगा कार्यशील जो जनसंख्या है वो कितनी है, तैंतालीस पॉइंट साठ प्रतिशत है। बाकी की छप्पन पॉइंट चालीस प्रतिशत क्या है, यह राजस्थान में कोई नहीं कार्य करने वाली जनसंख्या है। कार्य करने वाली जनसंख्या 43.60, तो आंसर क्या जाएगा, टू ही जाएगा, क्योंकि इसमें क्या पूछा है, आर्थिक गतिविधि में लगे हुए हैं, यानी कि काम धंधा कर रहे हैं, और काम धंधा कितना कर रहे हैं, 43.60, काम धंधा नहीं कर रहे हैं छप्पन पॉइंट चालीस प्रतिशत लोग। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, तो ये आपके, ये आपके जो है सेवनटीन क्वेश्चन किसके हो चुके हैं, बेरोजगारी के। अब देखते हैं अठारह क्वेश्चन, है ना। चलिए भाई, इसका जो आंसर है क्या रहने वाला है मुझे बताइए। बी आई एस संगठन की स्थापना के बारे में गलत मिलान है। नहीं नहीं, बी आई एस ने संगठन की स्थापना के बारे में। चलिए बता भाई क्या आंसर रहने वाला है इसका, कौन आंसर देगा? अच्छा सॉरी, लाइव नहीं चल रही है, ये तो रिकॉर्डिंग चल रहा है। रिकॉर्डिंग में तो जो है मुझे ही देना पड़ेगा, है ना भाई, मुझे ही देना पड़ेगा। चलिए, तो इसका जो है आई एस आई इंडियन जो है ये आपके आएगा इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट, ये 6 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है, जो बाद में जाके वी आई एस बनता है उन्नीस सौ छियासी में। उसके बाद जो है बी आई एस एक अप्रैल उन्नीस सौ छियासी सही है। I C M R, I C M R Indian Council of Medical Research, जिसकी स्थापना 15 नवंबर 1911 में हुई थी, और 11 में किस रूप में हुई थी, इरफा के रूप में, इंडियन रिसर्च फंड एसोसिएशन के रूप में हुई थी। और इसका आंसर जो है ये जाएगा क्योंकि W H O, W H O की स्थापना की बात करें तो सात अप्रैल, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, सात अप्रैल 1948 को जो है डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई है। क्लियर है भैया यहाँ तक?
ये आपको ध्यान रखना है। निदेशालय, अगला क्वेश्चन है, निदेशालय विपणन एवं निरीक्षण की स्थापना कब की और मुख्यालय कहाँ पर है? Directorate of marketing and inspection जो है, बताएं भाई इसकी जो स्थापना है, सोच लिया आपने, तो याद रखना है इस डायरेक्टरेट की जो स्थापना है वो 1935 में फरीदाबाद में है ना, याद रखना है directorate of marketing and inspection, ठीक है, 1935 में जो एक्ट बना था वो बाद में इसी के तहत जो है जो एगमार्क आया था वो इसी के अंतर्गत आया था, वो 1937 में आया था। और आज का last question, agricultural produce grading and marketing act जो है किस वर्ष बना था, ये भी आपको बताना है, किस वर्ष बना था। तो याद रखना है ये कब बना था, 1937 में बनाया गया था। तो ये आपके जो है 20 क्वेश्चंस हैं, और जिसने भी हमारी कोर्स नहीं लिया है, ऑफर चल रहा है अब हज़ार रुपये का है, ठीक है, जिसने नहीं लिया है आप ले लीजिए और कमेंट कर दें, लाइक कर दें, और आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much for watching video, thank you so much.